अज़ो और वेल्डम बेक तो माई यूटिव चैनल आज का विलाग हमारा होगा एक बहुत ही मशूर न्यूज़ के ब्रिज के बारे में हम जा रहे हैं इस वक्त उस ब्रिज के उपर जहां पर फुर था बागना पड़ा है क्योंकि सिंग्नल पैदल चलने वनों का बांध हो सिंग्रायो तबहुत ही मशूर ब्रिज है हमारे साथ इस वकथ जनाब मेरे एक कजण जो के स्पेंस से आयूए हैं दूसरी जोके किनड़ास य जोए हे मेरे बाई हैं शम्शेद बाई और ये साथ में मुजमल बाई हैं हमारे सात उजिए ब्रिज जो एक तो यह है यह पाक शूट किया गया था अभी मैं आपको दिखाता हूँ यह बिज्च यहां पर कितना क्राउड और लोग कितने ज्यादा बिज़ करने आयो में है लेट सी दैट यह देखें जी लोग कुछ बापस आरे हैं कुछ भी जा रहे हैं वह सामने बुगल अपरेज आ है वोस्की विस्टर रायम है यहां पर कुछ लोग जावाले प्योंते हैं जो कि मतला मैंहादन से इक्रॉस करके उस तरफ से रहाते हैं परेज कि वाक भी हो जाती है मैंने लम्मा परेज आ सबसे प्राना परेज बना हुए जो कि किनेट करता है मैंहांटन डाउन दोन को ब्रॉक्लिन के साथ बहुती अर्किटेक्चर का एक बहुतरी नम्मूना बना हुए आनके तो यह हैं ब्रॉक्लिन ब्रिज यहां नेचे से आपको ट्रैफर कुछ चाल रही है और थोड़ी सि कि तरफ चलते हैं ब्रॉक्लिन ब्रिज की ब्रॉक्लिन ब्रिज वहेत ब्रॉक्लैंट में चुरू बन शुरू ह件事情 है और यह दाote PP. 1883 में and at that time 1883 के अंदर दुनिया का सबसे लंबा सस्पेंशन ब्रिज यही था और इसमें आपको नीचे में हाइवे जो है वो नदर आ रही है ये FDR ड्राइव है इसको हार्लिम रिवर ड्राइव भी कहते हैं ये सामने हार्लिम रिवर ड्राइव है जी और काफी ज्यादा इसको मोद का रूट भी अक्सर लोग पन्याबी देशी जिए हमारे इंडियम पाकिसानी है वो ये भी कहते हैं क्योंके यहां पर यह बुत करवी सी है और काफी एक्सिडेंट भी होता है यहां पर थोड़ा सा आपको उसमी पिखाते हैं आप में आप पर तूरिजम का रिख सकते हैं सारे लोग दिग्री पर बाहर से आए हुए है एक अंदाजे के मताबक ब्रुक्लिन ब्रिच पे तकरीब बन दो हजार एक्ष के अंदर जी हां इस ब्रुक्लिन ब्रिच के ओपर से रफ पांच मिलियन विजटर्ज ने विज़र किया इस ब्रिच को और दे आर फ्रम डिफरेंट एरियास अफ दे वर्ड वर्ड वाल अफ दे गलोब यह कोई एक सिटी यह एक सिर अफ मिनहेटन यह ब्रुक्लिन के लोगों नहीं बलके इस ब्रिच के इस यह गेट है यह 1875 के अंदर इस ब्रिच को कम्प्लीट किया गया था यह जो आपको अभी नंबर नजर आ रहा है यह इसकी डेट मेंशन ने की हुई है कि कब यह बिल्ड अप हुआ था एक गेट इस तरफ है और एक गेट आपको ब्रुक्लिन की तरफ मिलेगा यह दोनों गेट तकरीबन सेम ही डेट के ओपर बने थे जैसे कि मने आपको बताए एक सीजन सीजन मतलब सिरफ समर सीजन के अंदर लोग यहां पर आती है तो खड़ा भी नहीं है जाता बंदू से लेकिन सिरफ समर सीजन के अंदर लोग 5 मिलियन 3-4 महीने के अंदर मेरे हाल से तो यह एक बड़ रैकट होना जाहिए किसी भी ब्रिज को विजट करने का जो है इतनी ज्यादा रिशो मेरा नहीं हाल कि किसी और जगा पर होगी हो सकता है लंदन का जो ब्रिज यह वहां पर आप में जिसका नाम नहीं आता उस पर हो लेकिन यह देखें आप ट्राफिक का फ्लो देखें आप यहां पर ट्राफिक का अकसर ऐसे ही जैंबर पैक रहती है डिफरेंटनी सिटीज के लोग आपो नजर आ रहे हैं वो अजादी के साथ गूम रहे हैं किसी किसम की कोई रिकावट नहीं है सफाई देखें कितनी बेहतरीं ट्रीके समने रखी हुई है लोग कितनी केर कर रहे हैं चीज की और साथ में आप यह जी प्यार के ताले भी लगे हुए हैं लावबर्ड्स है देर लॉक्स ओवर रहे हैं उपर यह ज़िए नाम लिखा हुए है के अजी और सम्थिंग लोग उनना डेट्स लगाई हुए है किसकिस डेट को और रहे हैं and don't forget to share my YouTube channel thank you very much and see you soon with a new video